Once again welcome to another video. मैं हूं पीके वैद्य। सभी मित्रों को राम राम और स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम जो है आप लोगों की जो तैयारी करा रहे थे उसकी सीरीज में जो है इस प्रश्न पत्र में हमने 39 प्रश्नों को शामिल किया है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र है ये, सामान्य विज्ञान के प्रश्नों को इसमें समावेशित किया गया है। तो प्रश्न नंबर एक देखेंगे, इसमें दिया है हाइड्रोजन बम किस प्रक्रिया पर आधारित है। हाइड्रोजन बम जो आपका है ये किस अभिक्रिया पर आधारित है। तो प्रश्न नंबर पहले का बी विकल्प सही होगा, ये नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर जो है आधारित है, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर दूसरा देखेंगे, परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है। परमाणु बम की जहां बात की जाएगी उसमें आपका जो है डी विकल्प सही हो जाएगा, नाभिकीय विखंडन बोला, नाभिकीय विखंडन पे है। प्रश्न नंबर तीसरा देखेंगे, रेडार के आविष्कारक कौन है। रेडार के आविष्कारक कौन है भैया बता दें। तीसरे नंबर प्रश्न का सी विकल्प सही होगा, यानी अल्बर्ट टेलर बोला जाता है। किसे बोला? अल्बर्ट टेलर को। प्रश्न नंबर चौथा देखेंगे, न्यूट्रॉनों की खोज किसने की थी। चौथे नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा? बी विकल्प सही होगा, पाउली बोला जाता है, इन्होंने किया था। प्रश्न नंबर पांचवा देखेंगे, आवर्त के नियम की खोज किसने किया। आवर्त के नियम की खोज किसने किया। पांचवें का डी विकल्प सही हो जाएगा, मेंडलीफ बोला जाता है। प्रश्न नंबर छठवां देखेंगे, प्रथम नाभिकीय रिएक्टर किसने निर्देशन में बनाया गया। किसके निर्देशन में बनाया गया? छठवें का बी विकल्प सही होगा, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर सातवां देखेंगे, इसमें दिया प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया। सातवें का डी विकल्प सही होगा, उन्नीस सौ बानबे ईस्वी में बनाया गया। प्रश्न नंबर आठ आठवां देखेंगे, इसमें दिया है प्रोटॉन किस प्रकार का कण है। प्रोटॉन जो होता है ये किस प्रकार का कण होता है। आठवें का आपका बी विकल्प सही होगा, धना आवेशित कण होता है। प्रश्न नंबर नौवां देखेंगे, इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण है। इलेक्ट्रॉन जो होता है ये किस प्रकार का कण है। नौवें का भी विकल्प सही होगा, ऋण आवेशित युक्त होता है, ऋण आवेश युक्त होता है, इसे टिक कर लेंगे, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर दसवां देखेंगे, न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है। दसवें नंबर का आपका सी विकल्प सही होगा, आवेशहीन होता, क्या होता है? आवेशहीन, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर ग्यारह देखेंगे, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था, सभी लोग बता देंगे। ग्यारह नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा, ये विकल्प सही होगा, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर बारहवां देखेंगे, बारह नंबर प्रश्न में दिया हुआ है कि परमाणु बम कब बनाया गया था। बारह नंबर प्रश्न, बारह नंबर प्रश्न का आपका ये विकल्प सही होगा 1945 ईस्वी में। प्रश्न नंबर तेरह देखेंगे, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया? इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया? तेरह का सी होगा, जेम्स जे जे थॉम्सन नामक वैज्ञानिक ने किया था। प्रश्न नंबर चौदह देखेंगे, प्रोटॉन की खोज किसने किया? प्रोटॉन की खोज किसने किया? इसका चौदह नंबर प्रश्न का ये विकल्प सही होगा, रदरफोर्ड साहब ने इसे किया था। किसने किया था? रदरफोर्ड साहब ने किया था। प्रश्न नंबर पंद्रह देखेंगे, पंद्रह नंबर प्रश्न में कौन सी बातें कही गई हैं इसे देख लेंगे सभी विद्यार्थी। इसमें दिया है कि न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था, तो पंद्रह नंबर प्रश्न का आपका भी विकल्प सही होगा, जेम्स चैडविक साहब ने किया था। प्रश्न नंबर सोलह देखेंगे, पोलियो के टीके की खोज किसने किया? पोलियो के टीके की खोज किसने किया? सोलह नंबर प्रश्न कौन सा सही होगा? सोलह नंबर प्रश्न, सोलह नंबर प्रश्न का भी विकल्प सही होगा, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह देखेंगे, सत्रह नंबर प्रश्न में दिया है कि डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? सत्रह नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा बता दें। सत्रह नंबर प्रश्न का आपका ये विकल्प सही होगा, टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर अट्ठारहवां देखेंगे, अट्ठारह नंबर प्रश्न में क्या बातें कही गई हैं इसे सभी लोग देख लेंगे। तो इसमें दिया है पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? प्रश्न नंबर अट्ठारह का जो विकल्प जान रहे हैं सभी विद्यार्थी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। प्रश्न नंबर अट्ठारह का जो आपका विकल्प सही होगा, इसका आपका बी विकल्प सही होगा, एंडरसन बोला जाता है। प्रश्न नंबर उन्नीस देखेंगे, उन्नीस नंबर प्रश्न में दिया है कि निम्नलिखित में किसकी वेदन क्षमता अधिक है? निम्नलिखित में से किसकी वेदन क्षमता अधिक है? उन्नीस नंबर प्रश्न का आपका बी विकल्प, सी विकल्प सही होगा, गामा किरणों की वेदन क्षमता सबसे अधिक है। प्रश्न नंबर बीस देखेंगे, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? बीस नंबर प्रश्न का सी विकल्प सही होगा, अलेक्जेंडर ग्राम बेल ने किया था, अलेक्जेंडर ग्राम बेल ने किया था। प्रश्न नंबर 21, सोलर सिस्टम को किसने खोजा? सोलर सिस्टम को किसने खोजा? 21 नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा? ये विकल्प सही होगा, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर 22, नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? बाईस नंबर प्रश्न का आपका जो है बी विकल्प सही होगा, न्यूट्रॉन। प्रश्न नंबर तेईस, क्वांटम सिद्धांत किसने दिया था? 23 नंबर प्रश्न, 23 का सी विकल्प सही होगा, मैडम क्यूरी ने। प्रश्न नंबर 24, रेडियो एक्टिवता का आविष्कार किसने किया? 24 नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा? तो इसका आपका ये विकल्प सही होगा, हेनरी बेकुलर बोला जाता है। किसे वो हेनरी बेकुलर बोला जाता है। प्रश्न नंबर 25, प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? 25 नंबर प्रश्न का आपका बी विकल्प सही होगा, डॉपलर प्रभाव। किस पे है? डॉपलर प्रभाव। प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स, इनमें से कौन सूक्ष्म तत्व है? ट्वेंटी सिक्स नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा? बी विकल्प, हाइड्रोजन। प्रश्न नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? ट्वेंटी सेवन नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा? तो इसका बी विकल्प सही होगा, अप्सरा। इसे जो है रिएक्टर के नाम से जाना जाता। प्रश्न नंबर ट्वेंटी एट, इसमें जो है इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण जो है किससे किया जाता है, इससे बता देंगे। प्रश्न नंबर ट्वेंटी एट का सभी लोग विकल्प बताएं फटाफट। ट्वेंटी एट नंबर प्रश्न का आपका डी विकल्प सही होगा, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए विद्यार्थी, ट्वेंटी नाइन में दिया है कि परमाणु में उपस्थित सबसे हल्का कण है। परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण कौन सा है? ट्वेंटी नाइन नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प करेक्ट करेंगे आप लोग? बी विकल्प होगा, इलेक्ट्रॉन होगा। नंबर तीस देखेंगे, लकड़ी की आयु ज्ञात करने में सहायक है। तीसवें का आपका ये विकल्प सही होगा, कार्बन चौदह। कौन सा है भैया? कार्बन चौदह। प्रश्न नंबर थर्टी वन देखेंगे, पाजिस्ट्रॉन किसका प्रतिकण है? पाजिस्ट्रॉन किसका प्रतिकण है? थर्टी वन नंबर प्रश्न, ये विकल्प सही होगा, इलेक्ट्रॉन का। प्रश्न नंबर थर्टी टू देखिए विद्यार्थी, इसमें दिया है पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। थर्टी टू नंबर प्रश्न का ये विकल्प सही होगा। थर्टी टू का कौन सा होगा भैया? ये विकल्प सही होगा, यूरेनियम डेटिंग से। थर्टी टू का ये होगा, यूरेनियम डेटिंग से करते हैं। प्रश्न नंबर थर्टी थ्री, गामा किरणों की खोज किसने किया? गामा किरणों की खोज किसने किया? थर्टी थ्री का बी विकल्प सही होगा, बिलार्ड बोला जाता है, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर थर्टी फोर, जीवाश्म की आयु का निर्धारण किसके द्वारा होता है? तो बता दीजिए विद्यार्थी, थर्टी फोर नंबर प्रश्न का आपका ये विकल्प सही होगा, रेडियो कार्बन डेटिंग से। रेडियो कार्बन डेटिंग से। प्रश्न नंबर पैंतीस देखेंगे, पोलोनियम का खोज किसने किया? बता देंगे भैया। तो इसकी जो खोज करता है इसमें बताएंगे। पैंतीस नंबर प्रश्न का सी विकल्प सही होगा, मेरी क्यूरी। पोलोनियम की खोज किसने किया? मेरी क्यूरी ने किया था। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स, अक्रिय गैसों की खोज का श्रेय किसे प्राप्त है? थर्टी सिक्स नंबर प्रश्न आपका बी विकल्प सही होगा, इसे टिक करिए। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन, डायनामाइट बनाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है?
थर्टी सेवन का ये विकल्प सही होगा, ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर थर्टी एट, हाइड्रोजन बम किससे ने विकसित किया था? हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? थर्टी एट का डी विकल्प सही होगा, इसे टिक कर लीजिए। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन अंतिम प्रश्न है आज की वीडियो का, इसमें लिया है परमाणु बम का विकास किसने किया? तो थर्टी नाइन का आपका डी विकल्प सही होगा, इसे टिक कर लेंगे। धन्यवाद, मिलता हूँ पुनः नए वीडियो में। सभी को सभी का दिन मंगलमय हो।